नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel dear Guruji पर। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है कि हिंदी का टेस्ट आपका पर डे नौ बजे होता है, जो कि आज सवा नौ बजे हुआ था, और जीके का जो टेस्ट है नौ पैंतीस पर होता था, तो थोड़ा सा आज लेट कर दिया है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस टेस्ट को। अगर आपने हिंदी का टेस्ट नहीं दिया है तो नीचे उसका भी लिंक दिया गया है, तो आप लोग वहाँ पे जाकर हिंदी का जो टेस्ट है वो दे सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जितने भी लोग यहाँ पर जुड़ रहे हैं सभी से बस एक छोटी सी जानकारी शेयर करना चाहूँगा कि इसका जो Pdf है वो सारे Pdf आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने नीचे दे दिया है, ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है Dear Guruji Aryan Sir करके, तो यहाँ पर आप लोग जुड़ सकते हैं, जहाँ पर आपको पर डे जो है Pdf जो है प्रोवाइड किए जा रहे हैं। कल के आज के जितने इनके Pdf है आपको लगातार यहाँ पर दिए जा रहे हैं, तो आप लोग यहाँ पर आकर के जुड़ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमें instagram पे फॉलो नहीं किया तो आप लोग वहाँ पर भी हमको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। तो दो सौ इकसठ क्वेश्चन तक ज्योग्राफी हो चुका है, दो सौ बासठ क्वेश्चन क्वेश्चन से हम लोग आप यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं। आप लोग को अगर आवाज़ क्लियर आ रही है तो एक बार कॉमेंट करके बता दीजिए, उसके बाद हम लोग टेस्ट को करते हैं स्टार्ट। चलिए ठीक है, काफ़ी लोग यहाँ पर जुड़ चुके हैं, अब क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर दो सौ बासठ क्या कह रहा है कि भारत में सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। तो याद रखिए दोस्तों, इसका जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा जलोढ़ मिट्टी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जलोढ़ मिट्टी जितने लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि नवीन जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है। जीभ के ऊपर थोड़ा सा अल्सर हो गया है तो इस वजह से थोड़ी आवाज़ मेरी हो सकता है सही ना आए, बट आप लोग कोशिश करेंगे सही जवाब देने की। नवीन जलोढ़ मिट्टी जो है किस नाम से जाना जाता है। चलिए दो सौ तिरसठ सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। तो याद रखिएगा जो नवीन जलोढ़ मिट्टी होता है उसे खादर के नाम से, किसके नाम से भाई, खादर के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका तीन है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दो सौ चौंसठ की तरफ बढ़ते हैं, कह रहा है कि गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी जो है कहलाती है। गंगा के मैदानों की जो पुरानी कछारी मिट्टी है वो कहलाती है। दो सौ चौंसठ सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। तो याद रखिए भाई, गंगा के मैदानों की जो पुरानी कछारी मिट्टी है वो क्या कहलाती है। जितने भी लोग यहाँ पर जवाब दे रहे हैं बांगर, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसको बिल्कुल मिस नहीं करना है। ऑप्शन जो इसका दो है याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी कौन सी है। चलिए जितने भी लोग जुड़े हैं, जितने भी लोग जुड़ रहे हैं, शेयर करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को, और भी स्टूडेंट के पास पहुँचाएंगे, और भी लोगों को जो लाभ है पहुंचाएंगे, और सभी लोग कमेंट जरूर करेंगे, आंसर जो है जरूर देंगे। तो कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उत्तम जो मिट्टी है वो कौन सी है। तो याद रखिएगा भाई, इसका जो करेक्ट आंसर है आपका हो जाएगा काली मिट्टी। जी हाँ दोस्तों, कपास की खेती के लिए काली मिट्टी जो है सर्वाधिक उत्तम होती है। अगला देखिए कह रहा है कि रेंगुर नाम है। चलिए फटाफट जवाब देंगे सर। रेंगुर जो है नाम है किस मिट्टी का, लाल मिट्टी का, काली मिट्टी का, पीली मिट्टी का या कछारी मिट्टी का।
रेंगुर, रेंगुर है या रेंगुर लिखा हुआ, बट रेंगुर याद रखिएगा। तो याद रखिए भाई रेंगुर जो है काली मिट्टी को, बहुत सारे नाम है काली मिट्टी के, तो मैंने आपको यहाँ पर कपासी मिट्टी भी इसको बोला जाता है क्योंकि कपास की खेती के लिए अच्छा होता है। तो ऑप्शन जो इसका दो है याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि किस मिट्टी में कृषि के लिए अधिक सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस मिट्टी में कृषि के लिए अधिक सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है? तो याद रखिएगा काली मिट्टी। तो काली मिट्टी से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं यहाँ पर आपको करवा दिए जा रहे हैं, करवा दिए गए हैं, ठीक है। मजा आ रहा है ना तो यार लाइक कर दिया करो। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर आपका दो सौ अड़सठ कि भाई लेटेराइट मिट्टी की प्रधानता है। बेसिकली लेटेराइट मिट्टी की प्रधानता कौन से क्षेत्र में है आपको ये बताना है। मालाबार तटीय प्रदेश में है, कोरोमंडल तटीय प्रदेश में है, बग, बघेल, ये बुंदेलखंड होना चाहिए था, बुंदेलखंड में है या बघेलखंड, ठीक है, बघेलखंड भी यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया है। चलिए जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया, तो बिल्कुल सही बात है सर, लेटेराइट जो मिट्टी है याद रखिएगा भाई मालाबार तटीय प्रदेशों में इसकी प्रधानता है। तो यहाँ पर जितने भी साथी ऑप्शन नंबर फर्स्ट जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Pdf के लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़ जाइएगा। क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ दो सौ उनहत्तर कह रहा है कि धान की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? धान की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी जो है कौन सी है? चलिए भाई दो सौ उनहत्तर जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो याद रखिएगा भाई धान की खेती के लिए जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। कपास की खेती के लिए मैंने आपको काली मिट्टी बताया था, बट धान की खेती के लिए आप लोग जलोढ़ मिट्टी आप लोग याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दो सौ सत्तर यहाँ पर कह रहा है कि लाल मिट्टी का विस्तार जो है पाया जाता है। लाल मिट्टी का जो विस्तार है दोस्तों पाया जाता है कहाँ से कहाँ तक? चलिए भाई दो सौ सत्तर सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। अगर हम लाल मिट्टी की बात करते हैं तो इसका जो विस्तार है गारो, खासी, जयंतिया क्षेत्रों में भी पाया जाता है, छोटा नागपुर का पठारी क्षेत्र में पाया जाता है और अरावली के पूर्वी क्षेत्रों में पाया जाता है। तो यहाँ पर जितने भी साथी उपरोक्त तो सभी जवाब दे रहे थे वो लोग यहाँ पर करेक्ट हैं। इसके अलावा कुछ लोग के दिमाग में गारो खासी ये सब चल रहा हो क्योंकि गारो खासी बहुत ज़्यादा फेमस है। कई बार आपके लाल मिट्टी से समझ जो क्वेश्चन है गारो खासी पे आकर के अटक जाते हैं, इसलिए बहुत सारे लोगों के दिमाग में यही आ रहा होगा, बट कोई बात नहीं, यहाँ पर ये तीनों ऑप्शन जो है आप लोग को याद रखना है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है। मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है? दो सौ इकहत्तर सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। तो याद रखिएगा भाई मृदा अपरदन को भाई हम लोग रोक सकते हैं वन रोपण द्वारा। किसके द्वारा भाई? वन रोपण के द्वारा रोका जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसी तरह दो सौ बहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि भारत के उत्तरी मैदान में किस प्रकार की मिट्टी जो है सर्वाधिक विस्तार है। भारत के उत्तरी मैदान में किस मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार है? चलिए क्वेश्चन नंबर दो सौ बहत्तर सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। तो याद रखिएगा भाई इसका जो करेक्ट आंसर है दो सौ बहत्तर का दोस्तों जो करेक्ट आंसर है आपका हो जाएगा जलोढ़ मिट्टी का। भारत के उत्तरी मैदान में जलोढ़ मिट्टी का जो सर्वाधिक विस्तार है। चलिए आते हैं दो सौ तिहत्तर की तरफ। तो आपसे कह रहा है कि काली मिट्टी का विस्तार जो है पाया जाता है। काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है।
चलिए महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, ये सभी। तो काली मिट्टी की बात करते हैं, कपासी मिट्टी की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका जो विस्तार है बेसिकली देखा जाए तो महाराष्ट्र में भी है, मध्य प्रदेश में भी है, गुजरात में भी है, यानी कि इसका भी जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सर ये सभी। तो यहाँ पर जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर फोर, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर आपका दो सौ चौहत्तर आपसे यहाँ पर कह रहा है कि भारत में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है। चलिए भाई, भारत में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है, फटाफट जवाब देते हुए चलेंगे। तो भारत में अगर हम जलवायु की बात करते हैं तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा उष्णकटिबंधीय मानसूनी। बिल्कुल सही बात है सर, उष्णकटिबंधीय। यहाँ पर समशीतोष्ण जवाब दे रहे हैं वो गलत है भाई, यहाँ पर भारत में उष्णकटिबंधीय मानसूनी जो जलवायु है पाई जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि भारत में सबसे ज़्यादा गर्म स्थान है। भारत में सबसे ज़्यादा गर्म स्थान है। चलिए तो भाई भारत में अगर हम बात करते हैं सबसे ज़्यादा जो गर्म स्थान है, अभी मैंने instagram पर आप सभी से पूछा था कि विश्व का जो सबसे गर्म स्थान कौन सा है, डेथ वैली है, डेथ वैली है या अल जजीजिया है। काफ़ी लोग वहाँ पर डेथ वैली जवाब दे रहे थे, काफ़ी लोग अल जजी जजीजिया जवाब दे रहे थे, बट आप लोग यहाँ पर फिर से कमेंट करके बताएंगे कि विश्व का सबसे गर्म प्लेस कौन सा है। वहाँ पर तो मैंने काफ़ी लोग को जवाब दे दिया था और आप लोग भी instagram पर जुड़ जाइए। लेकिन हम बात करते हैं भारत के बारे में, तो भाई भारत का जो सबसे गर्म प्लेस है वो आपका कौन सा है, जैसलमेर है। पूरे एशिया की बात करते हैं तो एशिया में आपका जैकोबाबाद आता है जो कि पाकिस्तान में है, तो ये भी याद रखिएगा। तीनों मैंने आपको बता दिया। अगला देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि भाई ग्रीष्म ऋतु में उत्तर पश्चिम भारत, ग्रीष्म ऋतु में उत्तर पश्चिम भारत में चलने वाली गर्म तथा शुष्क हवाओं को क्या कहा जाता है। चलिए ग्रीष्म यानी कि गर्मियों में उत्तर पश्चिम भारत में चलने वाली जो गर्म और शुष्क हवाएं होती हैं उनको क्या कहा जाता है, तो याद रखिएगा भाई उनको क्या कहा जाता है, उनको लूह कहा जाता है। आप सभी ने बोला है भाई, अभी देखिए अभी जो मौसम चल रहा है वो लूह वाला ही चल रहा है, तो ऑप्शन नंबर जो इसका फोर है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए आपसे यहाँ पर क्या हो जाएगा सर, दो सौ सतहत्तर कि जाड़े के दिनों में उत्तर पश्चिम भारत के मैदानी भागों में किस कारण से वर्षा होती है। चलिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। चलिए जवाब आते हैं, जवाब देखिए यहाँ पर आ रहे हैं। आवाज़ मेरी आ रही है ना सभी को? चलिए बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। तो याद रखिएगा भाई, तो दो सौ सतहत्तर का जो करेक्ट आंसर आपको हो जाएगा पश्चिमी विक्षोभ के कारण। बिल्कुल सही बात है सर, जाड़े के दिनों में इसी वजह से जो है वर्षा होती है। आते हैं दो सौ अठहत्तर पर, तो आपसे कह रहा है कि भारत में अधिकांश वर्षा होती है किस मानसून से। भारत में अधिकांश वर्षा होती है किस आ, मानसून से। चलिए भाई जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो याद रखिएगा भाई भारत में अधिकांश वर्षा जो होती है वो बेसिकली किस कारण होती है, किस मानसून की वजह से होती है, दक्षिण पश्चिम मानसून से। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर फर्स्ट, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए B.Ed Entrance Exam की तैयारी चल रही है। दो सौ उनासी के जवाब देंगे कि तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा का कारण क्या है।
चलिए, तमिलनाडु में जो शीतकालीन वर्षा है उसका मेन रीजन क्या है? तो याद रखिएगा भाई, तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा का रीजन है उत्तर पूर्वी मानसून। ये याद करना थोड़ा टफ होता है, तो इसीलिए मैं आपको बोलूँगा ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए। थ्योरेटिकल भी आपको थोड़ा बहुत पढ़ना चाहिए। मैंने बुक्स आपको पहले भी सजेस्ट कर रखा है, आप लूसेंट पढ़ के भी चले जाओगे, चाहे ज्योग्राफी हो चाहे आपका कुछ भी हो, तो लूसेंट से भी आपका जो जीके है अच्छा खासा कवर हो जाएगा, अच्छे खासे आप लोग वहाँ पर अटेंड करके जो क्वेश्चन को आ सकते हो अटेम्प्ट करके। अगला देखिए आपसे कह रहा है भारत में सर्वाधिक वर्षा पाने वाला स्थान कौन सा? सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है? ये तो आसान सा क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब दे सकते हैं और बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। ये तो क्वेश्चन देखते ही लगा होगा चलो कितना अच्छा सरल क्वेश्चन मिल गया, तो मासिन राम, बिल्कुल सही बात है। ऑप्शन नंबर जो इसका फोर है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंस्टा पे फॉलो कर लीजिएगा आप सभी लोग, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वहाँ भी आपको मिल रहा है। दो सौ इक्यासी कह रहा है भाई भारत में सबसे कम वर्षा का स्थान कौन सा है? भारत, देखिए आज मेरी आवाज़ जो है टंग ऐसा लग रहा है मैं थोड़ा बहुत तुतला रहा हूँ, वो जस्ट रीज़न है कि टंग पे ही एक अल्सर हो गया इसी वजह से। चलिए दो सौ इक्यासी जवाब देते हुए चलेंगे सभी लोग। तो याद रखिए भाई दो सौ इक्यासी का जो करेक्ट आंसर है आपका हो जाएगा लेह। भारत में सबसे कम वर्षा का स्थान जो है आपका लेह है। अगला देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर दो सौ बयासी, आम्र वर्षा। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर दो सौ बयासी सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। आम्र वर्षा के बारे में बताइए सर। चलिए फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। दो सौ बयासी का जो करेक्ट आंसर है आपका क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर देखिए आपसे कह रहा है मैंगो शॉवर की अगर हम बात करते हैं, आम्र वर्षा की बात करते हैं, तो इसका मतलब क्या होता है? इसका बेसिकली जो मतलब होता है वो होता है मानसून से पूर्व पश्चिम तटीयों में होने वाली जो वर्षा होती है। आमों की बौछार मत कर दीजिएगा, मानसून से पहले ही जो पश्चिम तटीय प्रदेश में होने वाली जो वर्षा, क्योंकि मानसून आप सभी को पता है जब आम आ जाते हैं तब उसको बेसिकली बोला जाता है, बट यहाँ पर आम्र वर्षा जो होता है इसी को कहा जाता है। अगला देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि भाई ग्रीष्मकालीन में, ग्रीष्मकाल में आने वाले तूफानों को निम्नलिखित में से किस राज्य में काल वैसाखी के नाम से जाना जाता है? चलिए भाई गर्मियों में आने वाले तूफानों को किस राज्य में काल वैसाखी, वैसाखी यहाँ पर आ गया तो थोड़ा बहुत आप लोग हिंट भी लगा सकते हैं, हिंट भी आप लोग को मिल गया है। तो याद रखिए भाई यहाँ पर हरियाणा, जितने भी साथी हरियाणा, कुछ लोग पंजाब गेस कर रहे हैं बट यहाँ पर हरियाणा जो है करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा कि दक्षिण पश्चिम मानसून निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वप्रथम प्रवेश करती है? दक्षिण पश्चिम मानसून जो है निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे पहले प्रवेश करती है? एग्जाम नज़दीक है, जुलाई में आपका एग्जाम हो जाएगा और कल से आपका जो अ, सेंटर चेंज करने वाला है, यूपी वाले छात्र जितने हैं तो सेंटर जरूर चेंज कर लीजिएगा, नहीं तो आप बैठे हो उत्तर प्रदेश के अ, अयोध्या में और आपका सेंटर चला जाए दिल्ली, तो दिक्कत, दिल्ली तो नहीं जाएगा, यूपी में ही कहीं बाहर जाएगा तो थोड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दो सौ चौरासी जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो दो सौ चौरासी का जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सर केरला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर आपका दो सौ पचासी कह रहा है कि दिल्ली में अधिक वार्षिक तापांतर का कारण क्या है?
बेसिकली रीज़न क्या होता है ना कि जैसे मैं ही जब कोई फॉर्म भरता हूँ तो मैं जानबूझ के थोड़ा दूर भेज देता हूँ कि चलो इसी बहाने घूम भी लूँगा। तो काफ़ी लोग ऐसा करते हैं कि थोड़ा सेंटर जो है दूर डाल देते हैं, तो इस वजह से आप लोग भी अपना सेंटर जो है अपने ही ज़िले में कर लीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा। ऑप्शन मिल जाएगा आपको कल, और कल जब भी ओपन होगा तो मैं आपको एक डेमो करके भी दिखा दूँगा कि कैसे चेंज करना है। तो दो सौ पचासी का जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो 285 का जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सर समुद्र से अधिक दूरी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है भाई, निम्नलिखित में से कहाँ महाद्वीपीय जलवायु पाई जाती है? निम्नलिखित में से कहाँ पर महाद्वीपीय जलवायु जो है आपकी पाई जाती है? 286 जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो भैया दो सौ छियासी की अगर हम बात करते हैं तो इसका जो करेक्ट आंसर है आपका हो जाएगा दिल्ली में, ठीक है। अभी दिल्ली का नाम भी लिया था और दिल्ली इसका जो आंसर है होगा। तो यहाँ पर जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर फोर वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है एल नीनो के बारे में कौन सा कथन जो है सत्य है? हिंदी का टेस्ट भी इंपॉर्टेंट होता है, तो नीचे लिंक दिया गया है आज वाले हिंदी के टेस्ट का, तो उसको भी देखिएगा। तो भाई एल नीनो के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पर पहला कह रहा है कि यहाँ गर्म जलधारा, यह जो है आपका एल नीनो एक गर्म जलधारा है। तो अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर फर्स्ट के बारे में तो ये तो बिल्कुल सही है। अगला कह रहा है इसकी उत्पत्ति पेरू के तटीय क्षेत्रों में होती है, ये भी सही है। तो यहाँ पर कौन सा कथन सत्य है? तो सारे के सारे कथन सत्य हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर उपरोक्त तो सभी ही करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका फोर है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि मानसून निर्वतन में से सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? मानसून निवर्तन, मानसून निवर्तन से सबसे अधिक वर्षा जो है कहाँ पर होती है? चलिए भाई दो सौ अट्ठासी जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो याद रखिएगा भाई चेन्नई में, ठीक है। मानसून निवर्तन से सबसे अधिक वर्षा जो है आपकी चेन्नई में होती है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर आपका दो सौ नवासी कह रहा है कि भारत का सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य, इसको कंप्लीट कर लो, पश्चिम बंगाल लिखा है, पश्चिम बंगाल नहीं। तो भाई भारत का जो सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य है, सबको पता है भाई पश्चिम बंगाल है। तो यहाँ पर कुछ लोग यूपी जवाब दे रहे हैं, बट यूपी करेक्ट नहीं होगा भाई, पश्चिम बंगाल यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा कि भारत की सर्वाधिक भूमि में कौन सी फसल उगाई जाती है? भारत की सर्वाधिक भूमि में कौन सी फसल जो है आपकी उगाई जाती है? दो सौ नब्बे जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो याद रखिएगा भाई भारत की सर्वाधिक भूमि में आपकी जो फसल है वो उगाई जाती है धान, ठीक है। तो यहाँ पर जितने भी साथी जवाब दे रहे हैं धान, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। इसके बाद आपका जो हिंदी वाला टेस्ट है उसको भी जरूर दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा। दो सौ इक्यानवे का जवाब दिए, निम्नलिखित में से रबी की फसल जो है कौन सी है? देखिए रबी, खरीफ, ये सब जब लेखपाल का एग्जाम होगा ना तो बहुत अच्छे से आपको पढ़ने को मिलेगा। तो रबी की फसल आपको यहाँ पर बताना है सर। दो सौ इक्यानवे जवाब देते हुए चलेंगे। तो याद रखिएगा भाई यहाँ पर गेहूँ, मटर, राई, ये सारे के सारे जो है आपके रबी की फसल हैं। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे।
क्लियर दोस्तों? तो ये रहे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो आप लोग जा कर के इसका Pdf हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज़रूर डाउनलोड करें। तो ये मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लोगो है, जो मेरे चैनल का लोगो है, तो याद रखिएगा। और कितने लोग अभी जुड़ चुके हैं भाई? अट्ठारह हज़ार सात सौ लोग जुड़ चुके हैं। तो ये मेरा असली वाला है, काफ़ी लोग कहते हैं बहुत सारे मिल जाते हैं, तो इसलिए मैंने नीचे लिंक भी दे दिया है अपने टेलीग्राम ग्रुप का, तो आप लोग वहीं से जा कर के जुड़िएगा। और instagram की आईडी का भी जो लिंक है दिया गया है, तो आप लोग instagram पर भी जुड़ जाइए। वहाँ पर आपके जो भी डाउट हैं, जो भी आपके सवाल हैं, डायरेक्टली आकर के वहाँ पर पूछ।